दोस्तों स्वागत है आपका इस नए लेक्चर में। आइए देखते हैं कि ALTERNATING CURRENT एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके बोर्ड एग्जाम के लिए और किसी भी कंपटीशन के लिए, चाहे आप आई I T की तैयारी कर रहे हो चाहे मेडिकल की। क्या है ये, कैसे इसको समझते हैं, क्या इसकी पहचान है, कैसे ये डीसी करंट से अलग है, सब कुछ मैं कवर करूंगा, ध्यान से देखिए। देखिए, कोई करंट या करंट का सोर्स या वोल्टेज का सोर्स, कंडीशन ऑफ एसी, वो एसी कब होगी, उसमें क्या खासियत होनी चाहिए करंट को एसी होने के लिए, कब वो डीसी हो जाएगी और कब वो एसी हो जाएगी। बहुत थोड़ा सा अंतर है, ध्यान दीजिए। पहला पहला जो कंडीशन है वो है इसका एम्पलीट्यूड कांस्टेंट होना चाहिए। अब एम्पलीट्यूड क्या होता है, मैक्सिमम वैल्यू। तो जो ये मैक्सिमम वैल्यू अगर दस एम्पियर है, जैसे अगर आप यहाँ ग्राफ में देखिए तो ये मैंने ग्राफ बनाया है करंट का टाइम के साथ, मतलब ये करंट है और ये टाइम है। तो करंट यहाँ देखिए जीरो है, फिर ये बढ़ते बढ़ते यहाँ मैक्सिमम हो गई। और मान लीजिए मैक्सिमम वैल्यू आई सौ, तो यहाँ पर ये फिर जीरो हो गई घटकर, फिर ये मैक्सिमम हो गई अपोजिट डायरेक्शन में। तो ये वैल्यू यहाँ पर अगर सौ आया था तो यहाँ पर भी सौ आना चाहिए। यानी एसी होने के लिए जो पीक वैल्यू है या मैक्सिमम वैल्यू है वो हर बार सौ आना चाहिए। यहाँ सौ है, यहाँ सौ है। प्लस माइनस से मतलब नहीं है, प्लस माइनस का मतलब है डायरेक्शन का चेंज होना, अभी उसकी चर्चा मैं कर रहा हूँ। एम्पलीट्यूड अगर एक बार सौ आया, पीक वैल्यू एक बार सौ आई, तो हमेशा सौ आनी चाहिए। दूसरी बात, ALTERNATING CURRENT की जो फ्रीक्वेंसी होती है, जो उसका टाइम पीरियड है, वो कांस्टेंट होना चाहिए। यानी एक चक्कर जीरो से चलकर मैक्सिमम से जीरो, डायरेक्शन चेंज और फिर जीरो, ये यहाँ से यहाँ तक एक चक्कर हुआ। इस एक चक्कर का टाइम अगर पाँच सेकंड है तो हर बार ये पाँच सेकंड ही लगना चाहिए, यानी इसका टाइम पीरियड फिक्स होना चाहिए। और उससे भी खास बात, अगर करंट कभी क्लॉकवाइज फ्लो कर रही है तो कभी एंटी क्लॉकवाइज भी फ्लो करनी चाहिए, और ये लगातार चेंज होता होने, मतलब यहाँ जैसे प्लस माइनस आया और मान लीजिए प्लस है क्लॉकवाइज और माइनस है एंटी क्लॉकवाइज, तो फिर से क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, ये कंटिन्यूअसली अपनी डायरेक्शन को चेंज करे। तो डायरेक्ट करंट क्या होती है, जो कि सेल की करंट होती है, उसमें ये डायरेक्शन चेंज करने वाली बात लागू नहीं होती, यहाँ पर लागू होगी और ये होना चाहिए, डायरेक्शन का चेंज होना, ये ALTERNATING CURRENT की पहली और सबसे इंपॉर्टेंट शर्त है। मैग्नीट्यूड इसका कांस्टेंट होना चाहिए, एम्पलीट्यूड कांस्टेंट होना चाहिए, ये भी एक बात है। लेकिन जो बहुत बड़ा अंतर है वो ये है कि इसका साइन चेंज होना चाहिए। साइन का मतलब समझ लीजिए, जैसे मान लीजिए, जैसे मैं कह रहा हूँ कि कभी करंट पॉजिटिव होनी चाहिए, कभी नेगेटिव होनी चाहिए। तो बहुत स्टूडेंट पूछते हैं कि सर करंट का प्लस माइनस होने से क्या मतलब है, कैसे इसको हम लोग रिलेट करें सर्किट में। तो मान लीजिए ये एक रजिस्टर लगा हुआ है और इस रजिस्टर में आपने ALTERNATING CURRENT जोड़ी हुई है। ALTERNATING CURRENT को ये सिंबल दिया गया है, जो कि अगर आप ध्यान दीजिए ये सिंबल इसी एक चक्कर को इसी एक चक्कर को यहाँ पर ऐसे कॉम्प्रेस करके छोटा करके, इसी एक चक्कर को ये वाले को छोटा करके ये बना लिया गया है। वास्तव में ये साइन कर्व है। फिलहाल अब कोई बच्चा बोलता है कि सर यहाँ पर प्लस माइनस जो आप बनाए हैं इस सर्किट में समझाइए भाई, जैसे मैंने ग्राफ में बना दिया प्लस और फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, तो इसका ये तो ग्राफ है, करंट फ्लो करेगी सर्किट में, रजिस्टर में, कॉइल में, कैपेसिटर में, तो कैसे आप जानेंगे कि यहाँ पर इस प्लस माइनस से क्या मतलब है। तो ये सोर्स है, मान लीजिए ये हाई वोल्टेज पे है प्लस और ये लो वोल्टेज पे है, तो करंट हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज की ओर गई, तो इस रजिस्टर में आप देखिए तो करंट गई दाएं, राइट साइड। अब जैसे ही करंट राइट साइड फ्लो करेगी, कुछ देर बाद आप देखेंगे ये पोलैरिटी हो जाएगी प्लस और ये माइनस, यानी अब करंट इधर फ्लो करेगी। तो इसी रजिस्टर में कुछ देर करंट फ्लो करेगी क्लॉकवाइज, उसको आपने बोला है प्लस, और कुछ देर बाद ये हो जाएगी एंटी क्लॉकवाइज, उसको आप बोल रहे हैं माइनस। तो ये क्रमागत होगा। जैसे आपके कमरे में, क्लासरूम में, कोचिंग में या कहीं भी आप रहते हैं, तो नॉर्मली जब लाइट आ रही होती है, यानी एसी करंट आ रही होती है, इंडिया में जो एसी करंट है उसकी फ्रीक्वेंसी पचास हर्ट्ज है, और एक चक्कर में करंट देखिए दो बार जीरो हो रही है, एक दो, और फ्रीक्वेंसी पचास होने का मतलब है कि पचास चक्कर लगेंगे एक सेकंड में, तो एक सेकंड में करंट जीरो होगी सौ बार, यानी ये करंट जो कमरे में आ रही है, ये बल्ब जो जल रहा है, ये एल ई डी जो जल रही है, ये एक सेकंड में सौ बार जीरो हो रही है। लेकिन हम लोग की जो आई है वो उसको जीरो यानी बल्ब को बुझते हुए, ऑन होते हुए नहीं दिख रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग की जो आंख है वो सेंसिटिव है केवल दस चेंज पर सेकंड देखने के लिए, वो भी तब जब चश्मा ना लगा हो, आंख एकदम सही हो, यानी आंख में कोई डिफेक्ट ना हो, तब वो एक सेकंड में दस चेंज देख सकती है। अब यहाँ जो चेंज हो रहा है वो हो रहा है सौ, तो सौ चेंज आपको दिखाई नहीं देगा। तो हमको क्या लगता है कि करंट कंटिन्यूअसली आ रही है, ये कभी घट या बढ़ नहीं रही है। तो हम लोग जो ये करंट देख रहे हैं, ये हम लोग देखते हैं R M S current, R M S voltage. जैसे हम लोग बोलते हैं कि घरों में जो जो वोल्टेज आ रहा है वो दो सौ बीस वोल्ट आ रहा है, तो दो सौ बीस वोल्ट है क्या? वो वोल्टेज की आर एम एस वैल्यू है, वो रियल वैल्यू नहीं है, एवरेज वैल्यू है। लेकिन एवरेज में भी एक बड़े लेवल का एवरेज होता है, उसको बोलते हैं आर एम एस। अभी मैं आपको इसको पढ़ाता हूँ। फिलहाल तो बात ये हो रही थी कि कंडीशन ऑफ एसी, यानी कोई करंट कब एसी होगी और कब वो डीसी हो जाएगी। तो दो चीज याद रखिएगा, पहली उसका साइन चेंज होना चाहिए प्लस माइनस, और जो भी उसका एम्पलीट्यूड है वो कांस्टेंट होना चाहिए। और ये जो एक चक्कर लगाने का समय है, अगर ये एक बार मान लीजिए पांच सेकंड आया, तो हर बार ये एक चक्कर का समय पांच सेकंड ही आना चाहिए। कुछ और बेसिक बातें जान लीजिए।
Alternating current normally sine या कोसाइन फंक्शन होती है टाइम की, यानी ये साइन ग्राफ बना हुआ है, अभी ऐसे बना देंगे तो कॉस हो जाएगा, और कभी कभी ऐसा ग्राफ भी मिलेगा आपको ट्रायंगुलर शेप का ऐसा। इसमें देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा करंट पहले जीरो, फिर बढ़कर मैक्सिमम, फिर घटकर जीरो, फिर अपोजिट डायरेक्शन। तो यहाँ पे जो अपोजिट डायरेक्शन में माइनस बना रहा है, इसका मतलब जैसे अगर ये क्लॉकवाइज है तो ये क्या बता रहा है, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक। तो ये क्रमागत ऐसे प्लस माइनस होता चला जाएगा। तो ये आपकी alternatingcurrent की कंडीशन हो गई। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बात समझ में आई होगी। आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सपोर्ट कीजिए। Thanks for watching.